इस वीडियो से हम ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट स्टडी करने वाले हैं। आपके पास डिफरेंट ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स है और वो सारे हम कवर करेंगे नेक्स्ट कुछ वीडियोस में। पहला इंपॉर्टेंट ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट आपके पास ह्यूमन आई है, क्योंकि ह्यूमन आई जो है वहाँ पर आप देखते हो कि वहाँ भी इमेज फॉर्मेशन होती है और आपके ह्यूमन आई में लेंस होता है और उसकी वजह से इमेज फॉर्म हो जाती है आपके रेटिना पे। दैट मीन्स पहला ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट जो हम स्टडी करने वाले हैं वो आपका ह्यूमन आई है। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि आप पेन डाउन करोगे और आप अपने नीट एग्जामिनेशन के लिए उन पॉइंट्स को बार बार रिवाइज करोगे। स्टार्ट करते हैं। अगर मैं ह्यूमन आई की बात करूँ तो ह्यूमन आई में आप देखते हो कि आपके पास पहले ही आउटर कर्व्ड सरफेस यहाँ पे होता है और इसको आप कॉर्निया कहते हो। कॉर्निया आपके पास यहाँ पर है और कॉर्निया से ही आपका लाइट एंटर करता है। फर्दर अगर मैं बात करूँ, आप देखते हो कि यहाँ पर आपके पास ये जो ब्लू कलर का यहाँ पर पार्ट है, ये आपका इरिस होता है। इसी इरिस में आप देखते हो कि आपके पास एक ओपनिंग होती है, इस ओपनिंग को आप प्यूपल कहते हो। अब जो आपके पास यहाँ पे प्यूपल है, आप यूजुअली क्या देखते हो कि उसका जो साइज़ होता है वो वैरी कर सकता है, और वो साइज़ वैरी कैसे होता है? Because of these ciliary muscles. ये आपके पास सीलियरी मसल्स है, ये जो सीलियरी मसल्स है ये एग्जैक्टली क्या करते हैं, ये आपके प्यूपल के साइज़ को चेंज कर सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन ऑब्जेक्ट कहाँ पर है। ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे है, ऑब्जेक्ट फाइनाइट डिस्टेंस पे है, उसी हिसाब से आप देखते हो कि सीलियरी मसल्स जो है वो कुछ ऐसे एडजस्टमेंट करते हैं कि आपके प्यूपल का साइज जो है वो चेंज हो जाता है। ना ही सिर्फ प्यूपल का साइज, आप देखते हो कि सीलियरी मसल्स यहाँ पे लेंस के साथ भी अटैच्ड होती है, तो आपके जो लेंस का साइज है वो भी वैरी करता है because of these ciliary muscles. कहने का मतलब ये है लेंस का फोकल लेंथ चेंज होता है because of these ciliary muscles. Further continue करता हूँ। अगर आप यहाँ पर देखोगे आई के इस पार्ट में, दैट मीन्स आपके लेंस और आपके कॉर्निया के बीच में समवट आप देखते हो कि एक फ्लूइड होता है, इस फ्लूइड को आप एक्वियस ह्यूमर कहते हो। सिमिलरली आपके लेंस और पीछे जो आपका आई बॉल यहाँ पर होता है, आप देखते हो कि यहाँ पर और एक फ्लूइड होता है, वो आपका विटरस ह्यूमर होता है। दैट मीन्स आपके आई में दो इंपॉर्टेंट फ्लूइड्स होते हैं, दोनों का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स डिफरेंट होगा। फिर तो अगर आपको आई पे क्वेश्चन दिया जाए तो आई में भी आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिया जा सकता है, एक्वियस ह्यूमर का आपको दिया जा सकता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स विटरस ह्यूमर का, और इवेंचुअली वहाँ पर एक प्रॉब्लम आपके सामने दी जा सकती है और वहाँ पर आप लेंस मेकर फार्मूला यूज़ कर सकते हो। वहाँ पर फॉर एग्जांपल आप refraction formula of lens use कर सकते हो। तो कोई भी फार्मूला आपको यूज़ करनी होगी और कुछ ना कुछ आपके अननोन जो है वो आपको इवैल्यूएट करना होगा। 2019 JEE MAINS में एक क्वेश्चन आया था और वो जो क्वेश्चन वहाँ पे बेस्ड था उन्होंने ह्यूमन आई का ही सिनेरियो लिया था, बट वहाँ पर रिफ्रैक्शन फार्मूला यूज करना था, तो वहाँ आपका फिर क्वेश्चन बन जाता। बट सिर्फ प्रॉब्लम को थोड़ा सा प्रैक्टिकल बनाया था उन्होंने उन्होंने ह्यूमन आई को लिया था वहाँ पे। उन्होंने सिंपली वहाँ पे कर्व्ड सरफेस नहीं लिया था जो दो मीडियम्स को सेपरेट करता है, वहाँ पे उन्होंने यही लेंस लिया था, लेंस के सामने एक मीडियम और पीछे उसके दूसरा मीडियम है। तो होपफुली अभी तक कहीं पे डाउट नहीं होगा। फर्दर अगर मैं बात यहाँ पे करूँ तो ये जो ग्रीन कलर का पार्ट आपके पास है ये आपका रेटिना है और रेटिना पे ही आपकी इमेज फॉर्म होती है और रेटिना पे जो भी सिग्नल यहाँ पे क्रिएट होती है वो via optic nerve to brain चली जाती है। आपका ब्रेन जो है वो उन सिग्नल्स को प्रोसेस करता है और आपको फाइनली इमेज दिख जाती है। एक्चुअल में अगर मैं बात करूँ, रेटिना पे इन्वर्टेड इमेज फॉर्म होती है और फिर ब्रेन जो है वो फर्दर उस इमेज को इन्वर्ट करके आपको इरेक्ट इमेज दे देता है। इस चीज़ का आपको टेक केयर करना है। फर्दर अगर मैं बात यहाँ पे करूँ तो आप देख सकते हो कि ये तो डायग्राम हो गया, स्ट्रक्चर ऑफ आई हो गया, बट अगर फर्दर यहाँ पे बात करें तो कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट्स है जो कि आपको यहाँ पे नहीं दिख रहे होंगे, जैसे आपके सेल्स होते हैं, रॉड्स एंड कोन्स, उनके बारे में आप डिस्कस करते हैं। देखते जाओ। पहला important point, our eyes are marvellous organs that have the capability to interpret incoming EM waves. That means जो आपके पास इनकमिंग ईएम वेव्स होती है, आई उसको इंटरप्रेट करेगा। इंटरप्रेट करने के बाद, मतलब इंटरप्रेट तो करेगा मगर किस फॉर्म में इंटरप्रेट करेगा, as images through a complex process. और कॉम्प्लेक्स प्रोसेस में आपका ब्रेन भी इन्वॉल्व होता है। Point number two, light enters eye through a curved front surface, curved front surface, और ये आपका कॉर्निया है। जैसे कि मैंने कहा, आप देख सकते हो कि ये आपका कॉर्निया है और ये फ्रंट कर्व्ड सरफेस है, ये आपका कॉर्निया है, लाइट यहीं से एंटर करेगी, मुश्किल है नहीं। अगला पॉइंट देखते हैं, it passes through pupil which is the central hole in iris. तो आप देख रहे हो कि लाइट जो यहाँ पर है वो प्यूपल के थ्रू जा रही है और ये जो प्यूपल आपके पास होता है, this is the central hole in this iris. आप देख रहे हो कि ये ब्लू कलर यहाँ पे कंटेनम नहीं यहाँ पर आ रहा है, बीच में एक होल जैसा है, that is the hole in iris. तो होपफुली कहीं पे डाउट नहीं होगा। Next part, the size of pupil, the size of pupil it can change under the control of ciliary muscles. आपके प्यूपल का साइज चेंज हो सकता है, मगर वो चेंज करेगा कौन? वो चेंज करेगा ciliary muscle. Next point, the light is focused by eye lens on retina. अब जो भी लाइट यहाँ पर एंटर करेगी, यहाँ पर एंटर करने पे आप देखोगे कि वो रेटिना पे तो फोकस होगी, मगर फोकस करेगा कौन? ये आई लेंस फोकस करेगा। Eye lens light, incoming light को फोकस करता है रेटिना पे। फर्दर नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, the retina is a film of nerve fibres. Retina आपके पास क्या होता है? वो आपके पास फिल्म ऑफ नर्व फाइबर्स होता है और ये कवर करता है बैक सरफेस, ये कवर करता है आपका यहाँ पर curved back surface of eye. ये जो curved back surface of eye है, इसी को कवर कौन करता है? इसको रेटिना कवर करता है। और ये रेटिना अगर आपसे कोई पूछे कि रेटिना होता क्या है एक्चुअली, वो आपके पास एक फिल्म होती है नर्व फाइबर की। इस चीज को आप दिमाग में रखना। नेक्स्ट पार्ट देखते हैं, the retina contains rods and cones. जैसे कि मैं कह रहा था, ये पार्ट यहाँ पे डायग्राम में नहीं है, बट यहाँ पर मैं बोल रहा हूँ कि रेटिना में आपके पास रॉड्स एंड कोन्स होते हैं। अराउंड थ्री मिलियन कोन्स होते हैं, अराउंड हंड्रेड मिलियन रॉड्स होते हैं। तो ये चीज भी आप पेन डाउन कर सकते हो। अब देख लो इंपॉर्टेंट पार्ट क्या है यहाँ पे, रॉड्स एंड कोन्स आपके पास सेल्स ही होते हैं।
तो ये सेल्स ही आपके पास होते हैं, बट इनका अलग-अलग फंक्शन होता है। फंक्शनैलिटी को समझते हैं। रॉड्स जो है वो डिटेक्ट करते हैं इंटेंसिटी ऑफ लाइट, मैं अभी समझाने वाला हूं इसका मतलब क्या है। और जो आपके पास कोन्स है वो डिटेक्ट करते हैं colour of light by its wavelength, colour of light by its wavelength. अब दोनों पॉइंट्स को समझते हैं। अगर मैं, अ, ब्रॉड डे लाइट की बात करूं, अगर मैं डे लाइट की बात करूं या डे टाइम की बात करूं, आप कोई भी चीज़ देख पाते हो और उसका कलर अच्छे से देख पाते हो, तो एक्चुअली होता क्या है कि दिन में आपके कोन्स जो होते हैं वो आपको मदद करते हैं ऑब्जेक्ट की इमेज, अ, को समझने में। और जो कोन्स एग्जैक्टली होते हैं वो, अ, आप देखते हो कि वही डिटेक्ट करते हैं कलर को। तो, अ, डे लाइट की मैंने बात की क्योंकि आप डे में देखते हो अच्छा खासा लाइट होता है, वो लाइट आपकी आंखों में चला जाता है, किसी भी ऑब्जेक्ट से लाइट रिफ्लेक्ट होकर आपकी आंखों में चला जाएगा, आपके कोन्स उस ऑब्जेक्ट का वेवलेंथ वगैरह सब कुछ कवर करेंगे, फोटोन जाएगा आपकी आई में, और आप देखोगे कि जो आपके पास वहां पर कोन्स होते हैं, जो आपके पास कोन्स होते हैं वो कलर को डिटेक्ट कर लेते हैं। अब दूसरा इंपॉर्टेंट पार्ट अगर मैं यहाँ पे कहूँ रॉड्स का, रॉड्स कब फंक्शन करते हैं ज़्यादा? जब डिम लाइट होती है ना तब भी आपको कुछ दिखता है बट कलर्ड नहीं दिखता है। मतलब अगर मैं ये कहूँ कि आपने let us suppose, let us suppose आप एक रूम में हो और रूम में आपने सारी लाइट्स को बंद कर दिया, फिर भी आपको उस रूम में कुछ ना कुछ चीज़ें दिखाई देती है, हल्का सा आपको दिखाई देता है। ये किसकी वजह से होता है? ये आपका रॉड्स की वजह से होता है। आपका रॉड जो है वो एक फोटोन को भी डिटेक्ट कर सकता है। अगर एक फोटोन आपकी आई में चला गया, रॉड उसको डिटेक्ट करेगा, आपको कुछ ना कुछ दिखेगा। इवन दो कलर पूरा नहीं दिखेगा उस ऑब्जेक्ट का, मगर उस ऑब्जेक्ट की बाउंड्री वगैरह दिखेगी, क्योंकि उस ऑब्जेक्ट का जो फॉर एग्जाम्पल, अ, बाउंड्रीज होता है वहां से जो लाइट आपका होता है वो सिंपली आप देखते हो रिफ्लेक्ट होता रहता है, और कोई ना कोई फोटोन आपकी आई में जब चला जाएगा तो उसको डिटेक्ट कौन करेगा? उसको डिटेक्ट करेगा आपका रॉड। कहने का मतलब यह है कि रॉड्स की फंक्शनैलिटी आप कहां देखते हो? डिम ला-, डिम लाइट में, जबकि कोन्स कहां फंक्शनल होते हैं? ब्रॉड डे लाइट में। ये चीज दिमाग में रख लेना। तो that means मैं एक बार और रिपीट करता हूं, रेटिना में आपके पास रॉड्स एंड कोन्स होते हैं, मुश्किल है नहीं। जब मैं बोल रहा हूं कि rods detect intensity of light, इसका मतलब यह है कि अगर आपके पास पूरा अंधेरा है मगर एक फोटोन आपकी आई में चला गया, वो फोटोन आया कहां से, आपकी आई को पता चल जाएगा। ये किसकी वजह से हो रहा है? क्योंकि आपकी आईज में रॉड्स है, वो डायरेक्टली पता कर सकते हैं कि फोटोन आया कहां से है। वो सिंपली बहुत ज्यादा सेंसिटिव आपकी आईज बन जाती है because of these rods, because of these rods. इस चीज को आप टेक केयर करोगे। नेक्स्ट पार्ट, जो आपके कोन्स होते हैं वो डिटेक्ट करते हैं कलर को, कलर ऑफ लाइट, एंड ये बाई इट्स वेवलेंथ होता है। रेड कलर का फोटोन आपकी आई में चला गया तो वो रेड कलर को डिटेक्ट करेंगे, ग्रीन कलर का फोटोन आपकी आई में चला गया, आप देखोगे कि आपके जो कोन्स है वो डिटेक्ट कर ही लेंगे। नेक्स्ट पार्ट देखते हैं, the rod and cones, या these rods and cones, they transmit electrical signal via optic nerve. तो जो भी ये सिग्नल्स ट्रांसमिट करेंगे वो सिग्नल्स यहां पर ऑप्टिक नर्व के थ्रू जाती है। फर्दर अगर मैं बात करूं, these rods and cones, they transmit electrical signal via optic nerve To the brain which finally processes this information. तो जो भी आपके रॉड्स एंड कोन्स है, rods and cones electrical signals transmit करते हैं via optic nerves to brain, और ब्रेन जो है वो फाइनली क्या करता है, आपका ब्रेन वहाँ पर फिर इंफॉर्मेशन प्रोसेस कर लेता है। नेक्स्ट पार्ट पे आ जाते हैं। The shape and focal length of lens, it can be modified by ciliary muscles. जैसे मैंने अभी कहा कि आपके पास अगर हम प्यूपल की बात करें, प्यूपल का साइज चेंज हो सकता है because of ciliary muscle, but इसी प्यूपल में आपका लेंस है, आप देखते हो एक्चुअली आपके लेंस का जो साइज है ना वो चेंज हो सकता है because of these ciliary muscles. That means lens का साइज कौन कंट्रोल करता है, सीलियरी मसल कंट्रोल करता है। नेक्स्ट पार्ट, ये टेंथ पॉइंट जो है इसको अच्छे से पेन डाउन करना, ये डेफिनेशन आपको डायरेक्ट बोर्ड एग्जामिनेशन में आ सकती है। मैं और एक बार बोल रहा हूं, ये जो पॉइंट यहां पर टेंथ पॉइंट है आपका, डायरेक्ट आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में आपसे पूछा जा सकता है। जरा पॉइंट पढ़ते हैं। When muscle is relaxed, जब आपका सीलियरी मसल रिलैक्स्ड होता है, बिल्कुल रिलैक्स, ये होता कब है? जब आपका ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे होता है। जब ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे होता है, सीलियरी मसल रिलैक्स्ड होता है, आपकी आई आप बोलते हो रिलैक्स स्टेट में, इसको आगे यूज करना है। हमें आई के दो स्टेट्स होते हैं, एक रिलैक्स्ड स्टेट होता है और दूसरा स्ट्रेन्ड स्टेट होता है। स्ट्रेन्ड में आप देखते हो कि आपकी जो फाइनल इमेज है वो एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पर बन जाती है, और जबकि अगर मैं बात करूं यहां पे रिलैक्स वाले केस में आपकी इमेज जो है वो सिंपली इंफिनिटी पे बन जाती है। ऐसा कुछ आगे पढ़ने वाले हो, बट अभी के लिए फिलहाल के लिए समझते हैं पहले कि रिलैक्स और स्ट्रेन्ड का मतलब क्या है। आगे फिर इंस्ट्रूमेंट्स में देखेंगे कि रिलैक्स में आपका फाइनल इमेज इंफिनिटी पे बनता है और स्ट्रेन्ड में आपका फाइनल इमेज किसी डी पे बनता है, वो डी आपका होता है, अ, डिस्टिंक्ट विजन डिस्टेंस, वो देखेंगे आगे जाके। बट फिलहाल के लिए when muscle is relaxed the focal length is about 2.5 centimetre. जब आपके पास ये सीलियरी मसल रिलैक्स्ड होते हैं, इस लेंस का फोकल लेंथ होता है 2.5 सेंटीमीटर। इंफॉर्मेशन को नोट करके रखो बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए। रिपीट करता हूं, when muscle is relaxed, the focal length is about 2.5 centimeter and the object at infinity are in sharp focus on retina. जो ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे होगा, जो ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे होगा उसका इमेज रेटिना पर आ जाएगा, शार्प इमेज उसका रेटिना पर आ जाएगा, और आपका जो लेंस होगा वो आप देखोगे कि वो रिलैक्स स्टेट में होगा, आपकी सीलियरी मसल्स जो होंगी वो रिलैक्स स्टेट में आपके पास होंगी। तो होपफुली अभी तक कहीं पे डाउट नहीं है। और हाँ, आपके लेंस और आपके रेटिना के बीच का जो सेपरेशन है वो 2.5 सेंटीमीटर है इस स्टेट में। अब देख लो, लेंस और रेटिना के बीच का सेपरेशन कभी भी चेंज नहीं हो सकता, ये हमेशा 2.5 ही रहेगा, ये हमेशा 2.5 ही रहेगा। ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे है, इमेज आपकी रेटिना पे बन रही है 2.5 centimetre behind the lens, but जब आप ऑब्जेक्ट को थोड़ा सामने लाते हो अपनी आई के, आप देखते हो वहाँ होगा क्या, इमेज तो रेटिना पर ही बननी है, ये डिस्टेंस 2.5 मेंटेन होना ही है, तो होगा क्या फिर, इस लेंस का फोकल लेंथ चेंज हो जाएगा, इस लेंस का फोकल लेंथ कम हो जाएगा। इस लेंस का फोकल लेंथ जब कम हो जाएगा तब आप देखोगे इवन दो अगर आपने ऑब्जेक्ट को आगे भी लाया तब जाके भी इमेज कहां पे बनेगी, रेटिना पे बनेगी। पढ़ते हैं, आराम से देख लो। When muscle is relaxed, the focal length is about 2.5 centimeter and the object at infinity, they are in sharp focus on retina. Infinity पे पहले ऑब्जेक्ट है। अब देखो कर मैं, मैं क्या कर रहा हूं। When the object is brought closer to eye, आपने ऑब्जेक्ट को आई के नजदीक लाना शुरू कर दिया। अब देख लो होगा क्या, in order to maintain the same image lens distance, image lens distance change मत होना चाहिए, आपका रेटिना और लेंस के बीच का डिस्टेंस चेंज मत होना चाहिए। In order to maintain the distance, in order to maintain the distance, यहां पर देख लो, that is approximately 2.5 centimeter, the focal length, the focal length of eye lens, it becomes shorter. Eye lens का फोकल लेंथ जो है वो कम हो जाता है। मगर होगा कैसे? होगा इस तरीके से कि सीलियरी मसल्स जो है ना वो आपके लेंस का शेप कर, चेंज कर देंगी। तो देखते हैं, the same image lens distance, in order to maintain the same image lens distance, that is approximately 2.5 centimeter, the focal length of eye lens, it becomes shorter by action of ciliary muscles. This property of eye, it is called accommodation. इसको आप अकोमोडेशन कहते हो। कहने का मतलब, अब देख लो एक बार और बोलता हूं और फिर कुछ और पॉइंट से कंटिन्यू करते हैं। प्रॉपर्टी ऑफ अकोमोडेशन क्या होता है? अगर आपका ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे है, इमेज रेटिना पे शार्प मिलेगी आपको, और आप देखते हो कि जो आपके आई लेंस और रेटिना के बीच का सेपरेशन है वो 2.5 ही है। बट जब आपने ऑब्जेक्ट को आई के नज़दीक लाना शुरू कर दिया, अब आपकी इमेज रेटिना के पीछे बन सकती थी, रेटिना के आगे बन सकती थी, ऐसा ही केस होने वाला था। बट आप क्या देखते हो कि जो सीलियरी मसल्स है वो सिंपली आपके लेंस के फोकल लेंथ को कम कर देते हैं, जिसकी वजह से इवन दो ऑब्जेक्ट को तो आपने सामने लाया आई के, आप देखते हो फिर भी इमेज रेटिना पे बन जाती है। ये हो कैसे रहा है? क्योंकि आपके जो सीलियरी मसल्स है वो आपके लेंस के फोकल लेंथ को कम कर देते हैं, ताकि हमेशा, ताकि हमेशा लेंस और रेटिना, लेंस और इमेज का डिस्टेंस 2.5 सेंटीमीटर ही रहे। तो ये हमें ये चीज़ दिमाग में रखना। इस प्रॉपर्टी को आप क्या कहते हो? एकोमोडेशन प्रॉपर्टी ऑफ आई। चलो कुछ और पॉइंट्स देखते हैं। नेक्स्ट पार्ट HUMAN EYE में जो मैं आपको बोलने वाला हूँ that is least distance of distinct vision. देखो ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जितने भी हम ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स पढ़ेंगे ना, वो सारे के सारे इंस्ट्रूमेंट्स में आपका फाइनल इमेज या तो इन्फिनिटी पे बनता है या तो आपका फाइनल इमेज इसी least distance of distinct image पे बनता है। तो इस पॉइंट को यहाँ पर समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको पेन डाउन करो। बाकी आप देखोगे कि मैं इस पॉइंट को बार-बार यूज़ करते जाऊंगा आपके बाकी ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स में। बट पहले अगर मैं बात करूं least distance of distinct vision को आप नियर पॉइंट भी कहते हो और इसको आप कैपिटल डी से डिनोट करते हो। अब होता क्या है ये, अगर आपके पास एक ऑब्जेक्ट है, आप इस ऑब्जेक्ट को अपनी आई से किस डिस्टेंस पे रखोगे, किस मिनिमम डिस्टेंस पे रखोगे ताकि ये ऑब्जेक्ट आपको क्लियरली दिखे।
That means अगर आपने फिर वो डिस्टेंस कम कर दिया ना, आप देखोगे कि आपको ऑब्जेक्ट की इमेज क्लियरली नहीं दिखाई देगी। मैं रिपीट करता हूँ, आपके पास एक ऑब्जेक्ट है, इस ऑब्जेक्ट को सिंपली आप आई के सामने किस मिनिमम डिस्टेंस पे रखोगे, that means आपके आई और ऑब्जेक्ट के बीच में क्या वो मिनिमम डिस्टेंस होगा सच that कि इस ऑब्जेक्ट का जो फॉर एग्जांपल इमेज है या ये जो ऑब्जेक्ट है आपको क्लियरली दिखाई दे, तो उसी को आप least distance of distinct vision कहते हो। मैं रिपीट करता हूं, देखते जाओ। आपके पास डी है या least distance of distinct vision और नियर पॉइंट, इसकी बात हो रही है। यहां पर आप देख सकते हो the closest distance, the closest distance between the eye and the object, between the eye and the object for which the lens can focus light, for which the lens can focus light on the retina. जब लाइट फोकस रेटिना पे होगी तो रेटिना पे तो इमेज मिलेगी ना। रेटिना पे एग्जैक्टली होता क्या है, वहां पर इमेजेस, uh, सिंपली वहां पर इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स जनरेट होते हैं because of rods and cones, और वही फिर आपके ब्रेन तक चले जाते हैं और वहां पर फिर कॉम्प्लेक्स प्रोसेसिंग स्टार्ट होती है। तो मैं रिपीट करता हूं, the closest distance between the object and the eye, between the object and the eye for which the lens can focus light on the retina, it is called the least distance of distinct vision. It is called the least distance of distinct vision. अब इसके बारे में कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो कि आपको पेन डाउन करने हैं for your entrance examination as well as for board examination. पहला point, the standard value for normal vision. Normal vision ना, अभी जो आप, अ, 18, अ, 19 साल के हो ना, आपका जो विजन है that is normal vision. और नॉर्मल विजन के लिए जो स्टैंडर्ड वैल्यू आपकी डी का है that is 25 centimetre, that is taken as 25 centimetre. कहने का मतलब आपके आई और ऑब्जेक्ट के बीच का सेपरेशन 25 सेंटीमीटर रख दो। अगर आपने 25 सेंटीमीटर वो रख दिया, आप देखोगे कि आपको ऑब्जेक्ट अच्छे से दिखाई देगा। तो होपफुली अभी तक कहीं पे डाउट नहीं होगा। फर्दर मैं बात करता हूं, the distance increases, ये जो डी का वैल्यू है ये बढ़ जाता है। तो that means फिर आप यहां पर ऑब्जेक्ट को नहीं देख पाओगे, यहां पर ऑब्जेक्ट को नहीं देख पाओगे, ऑब्जेक्ट को थोड़ा पीछे लेना पड़ेगा फिर देख पाओगे। आपने देखा होगा घर में ये कि, अ, न्यूज़पेपर जब पढ़ते हैं तो जो, अ, आपके पेरेंट्स वगैरह होते हैं वो न्यूज़पेपर डायरेक्टली ये इस डिस्टेंस पे नहीं पढ़ पाते हैं, वो फिर उसको पीछे कर देते हैं, तब जाके सही दिखाई देता है। क्यों? क्योंकि उनका जो डी का वैल्यू है वो बढ़ गया होता है। तो यही पॉइंट मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ, the distance increases with age. ये जो डिस्टेंस है एग्जैक्टली ये एज के साथ क्या करता है, ये इंक्रीज करता है। तब आप इतना आगे जाके, अ, चीज़ को रख-, रखोगे तो नहीं देख पाओगे, थोड़ा इसको और पीछे रख देना होता है, फिर आपको वो चीज़ दिखाई देती है। फर्दर बात करता हूँ, the distance increases with age because of decreasing effectiveness of ciliary muscles. Ciliary muscles उतनी इफेक्टिव नहीं रहती है, जिसकी वजह से अकोमोडेशन में प्रॉब्लम हो जाती है और आप एग्जैक्टली ऑब्जेक्ट को थोड़ा दूर रखकर ही देख पाते हो। फर्दर मैं बात करता हूं and the loss of flexibility of the lens, और आप देखते हो कि लेंस की फ्लेक्सिबिलिटी भी, अ, सिंपली खो गई होती है, जिसकी वजह से अगेन आपकी डी का वैल्यू बढ़ गया होता है। अब यहां पर आपको पूछा जाता है डी का वैल्यू क्यों इंक्रीज हो रहा है। डी का वैल्यू इंक्रीज इसलिए हो रहा है क्योंकि जो इफेक्टिवनेस थी सीलियरी मसल्स की वो खत्म।
जो आपके पास फ्लेक्सिबिलिटी थी लेंस की वो खत्म। इसीलिए आप देखते हो कि आपके जो डी का वैल्यू है, distance, least distance of distinct vision, D का जो वैल्यू है वो विद एज आपका बढ़ जाता है। फर्दर मैं बात करता हूं द नियर पॉइंट, जिसको आप least distance of distinct vision कह सकते हो, जिसको आप डी कह सकते हो आप, the near point it may be as close as about 7 to 8 centimetre in a child, in a child 10 years of age. So अगर कोई भी फॉर एग्जांपल आप देखते हो जो चाइल्ड होता है 10 साल का होता है, उसके लिए जो डी का वैल्यू होता है वो 7 टू 8 सेंटीमीटर होता है। दैट मीन्स वो ज़्यादा नज़दीक रख सकता है ऑब्जेक्ट को और उसको अच्छे से देख पा सकता है। जबकि आप देखते हो कि ये विद एज इंक्रीज हो सकता है और जब ये इंक्रीज हो रहा है तो कितना मैक्सिमम वैल्यू डी का हो सकता है, it is about, uh, 200 centimetre at age of 60। तो ये दोनों पॉइंट्स पेन डाउन कीजिएगा। तो मैं रिपीट करता हूं, the near point it may be as close as about 7 to 8 centimetre in a child of 10 years of age और एंड इट मे इंक्रीज, और ये इंक्रीज भी कर सकता है। 7 टू 8 सेंटीमीटर चाइल्ड में है मगर विद एज ये इंक्रीज होता है। और जब मैं बोलूंगा अराउंड जब आप 20, 25, 30 के आसपास होते हो, नॉर्मल विजन के वक्त ये 25 हो जाता है, बट जब आप 60 की तरफ जाने लगते हो आप देखते हो कि यही डी का वैल्यू जो है it takes a value of 200 centimetre but at the age of 60 years. तो होपफुली कहीं पे डाउट नहीं होगा। इसी वीडियो को कंटिन्यू फर्दर करेंगे और डिफेक्ट्स ऑफ विजन को समझते हैं। आपके पास कुछ डिफेक्ट्स ऑफ विजन है उनको समझते हैं।